हे गाइस, आज का वीडियो है self care motivation, आपको मोटिवेट करने के लिए, ताकि आप सिंपल सा रूटीन को फॉलो कर सको। स्कूल, कॉलेज, जॉब सब काम पे हम लोग बहुत ज़्यादा बिजी है। थोड़ा सा वक्त निकाले हेल्थ का और स्किन का टेक केयर करने के लिए, मेंटली अपने हेल्थ को और फिजिकली अपने हेल्थ को कैसे और इम्प्रूव किया जाए। एवरीडे रूटीन में कुछ चेंजेस मैंने किया है जो आप लोगों के साथ मैं SHARE करूंगी, तो बहुत ज़्यादा सिंपल तो होगी ताकि आप लोग उसको अच्छे से फॉलो कर सको एंड आप सबको भी motivation मिल पाए selfcare के लिए। सुबह उठते ही सबसे पहले अपने फ़ोन पे ना जाए, क्योंकि सुबह उठते ही सोशल मीडिया चेक करना, वहाँ पे घंटों अपना टाइम पास करना, अनरियल लाइफस्टाइल को देखना, टू स्वीट रिलेशनशिप को अपने रिलेशनशिप में कंपेयर करना, इतना अच्छा स्किन है मेरा क्यों नहीं है, दूसरों को अपने आप के साथ कंपेयर करना, तो वही से कहीं ना कहीं हम डिमोटिवेट हो जाता है। अपने घर अच्छा नहीं है तो मेरा ये अच्छा नहीं है, दूसरे के साथ कंपेयर करने लगते हैं। तो सुबह उठते ही सबसे पहले अपने रूटीन पे फोकस करना है, फ़ोन पे नहीं। जब मैं विदाउट फ़ोन देखे अपना morning routine फॉलो करती हूँ तो ऑलरेडी ऐसा फील होता है कि कुछ प्रोडक्टिव कर रही हूँ। सुबह उठते ही अगर मैं पहले फ़ोन यूज़ करती हूँ तो मुझे बहुत ज़्यादा अनप्रोडक्टिव फील होता है और मुझे बहुत बुरा भी लगता है, मूड ऑफ होता है, ऐसा फील होता है कि मैंने खुद के लिए तो कुछ किया ही नहीं। इसलिए सुबह-सुबह मैं सोशल मीडिया एंड फ़ोन को थोड़ा इग्नोर ही करती हूँ। और दूसरी चीज़ है कि दिन का शुरुआत करने से पहले कुछ ऐसा चीज़ करो जहां आपको सुकून मिले, ताकि स्कूल, कॉलेज या फिर ऑफिस या फिर घर पे भी पॉजिटिव और एनर्जेटिक फील करो। सो, मैं अपना दिन का शुरुआत बुलेट कॉफ़ी से करती हूँ। बुलेट कॉफ़ी बहुत ज़्यादा हेल्थ बेनिफिट देता है अगर आप एम्प्टी स्टमक लो तो। बुलेट कॉफ़ी बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है और बुलेट कॉफ़ी आपको इंस्टेंट एक एनर्जी देता है एंड आपको वेट लॉस में एंड पूरा दिन प्रोडक्टिव रहने में भी बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। बस आपको बुलेट कॉफ़ी लेना है। उसका प्रोसेस है कॉफ़ी, घी एंड हॉट वाटर, तीनों को अच्छे से मिक्स करना है और रेडी हो गया आपका बुलेट कॉफ़ी। और मैं कोशिश करती हूँ कि मैं सुबह सुबह लूँ एम्प्टी स्टमक और उसके साथ मैं बुक्स पढ़ती हूँ।
बुक्स मुझे बहुत ज़्यादा पॉजिटिव एंड एनर्जेटिक फील करवाता है, सुकून देता है, एक अच्छा शुरुआत होता है मेरा सुबह सुबह। The power of positive thinking, believe in yourself, believe in yourself, have faith and your abilities. Without a humble but responsible confidence and your own power, you cannot be successful or happy. But with sound self-confidence, you can success. दिन का शुरुआत हमेशा बुक से करो ताकि आपको बहुत कुछ सीखने मिले, आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस और ज़्यादा इम्प्रूव हो, आपको अपने ऊपर भी बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस हो। बहुत सारा चीज़ जो हमें पता नहीं होता है बुक्स पढ़ने से पता होता है। आपका रीडिंग अच्छी होगी, आपका जो मेंटल हेल्थ है ना वो बहुत अच्छा होगा, पीस मिलेगी और आपको और ज़्यादा अच्छा फील होगा अपने लिए कि आपने सुबह बहुत अच्छे से शुरुआत किया। जब से मैंने अपने रूटीन पे अपने बुक्स पढ़ना, रीडिंग करना शुरू किया है, मेरा मेंटल फिजिकल हेल्थ बहुत बहुत ज़्यादा पीसफुल है और मैंने रूटीन पे ये सारे चीज़ SHARE कर रही हूँ ताकि आप लोग भी ऐड करो। selfcare का मतलब कभी भी ये नहीं है कि दिन भर आप मेकअप करो या फिर skincare करो। selfcare आप हर एक चीज़ से कर सकते हो, पर बैलेंस लाइफस्टाइल को मेंटेन करके। सुबह का थर्टी मिनट्स मी टाइम है और जब से मैंने अपना रूटीन पे इंक्लूड किया है ना, तब से मेरा मेंटल हेल्थ बहुत ज़्यादा इम्प्रूव हुआ है। आप लोग ज़रूर ट्राई करना, बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा आप लोगों को। और skincare करना हम सबको ही पसंद है और मुझे तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। और अगर होम रेमेडीज़ हो तब तो मुझे और ज़्यादा हैप्पी कर देता है, because I love natural product, क्योंकि केमिकल नहीं होता है, ज़्यादा एक्सपेंसिव भी नहीं होता है और इसका रिजल्ट भी बहुत अच्छा मिलता है विदाउट एनी साइड इफ़ेक्ट। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा पपाया लिया, अच्छे से मैश कर लिया, थोड़ा सा हनी लिया है हाफ टी स्पून, और मैंने थोड़ा सा यहाँ पे चावल का आटा यूज़ किया। तीनों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। मेरा थोड़ा टॉन्सिल का प्रॉब्लम है इसलिए मैं नेक पे यूज़ नहीं करूँगी, पर आप लोग फेस और नेक दोनों पे यूज़ करना। ये बहुत अच्छा रिजल्ट देगा। अगर हाइपर पिगमेंटेशन है, आपकी स्किन में टैन है या फिर माउथ एरिया में जो हम लोग का ब्लैक आ जाता है, वो सारी चीज़ अगर है, एक्ने का जो स्पॉट होता है वो सारी चीज़ को बहुत अच्छे से रिमूव करता है स्लोली स्लोली, क्योंकि होम रेमेडीज़ थोड़ा सा लेट आपको रिजल्ट देगा पर परमानेंट रिजल्ट देता है। सो, इसको हफ्ते में आप तीन दिन चार दिन भी यूज़ कर सकते हो या फिर ज़्यादा तो टाइम लगता ही नहीं है, आप रोज़ भी यूज़ कर सकते हो। वो डिपेंड करेगा कि आपके पास कितना टाइम है या फिर आपको skincare में क्या आपका रूटीन में इंक्लूड करना चाहते हो।
तो ये मैं कर रही हूँ, इसका रिज़ल्ट तो वैसे ही बहुत अच्छा है। और इसको मैं 10 मिनट रख के मैं अच्छे से इसको थोड़ा सा स्क्रब, थोड़ा सा हल्का हाथ से करती हूँ, उसके बाद रिमूव कर देती हूँ। हनी आपको स्किन को बहुत अच्छे नरिश करता है, हाइड्रेट करता है, स्किन में अच्छे से ग्लो लाता है। पपाया आपके स्किन को ब्राइट करता है और जो चावल का आटा है वो एक्सफोलिएट तो करता ही है, साथ ही साथ का अपनी स्किन को ब्राइट करने में भी हेल्प करता है। इसको आप हल्के हाथ से अगर जैसे हम लोग स्क्रब करते हैं वैसे ही अगर करोगे ना तो आपकी स्किन में जो व्हाइट हेड्स छोटे-छोटे जो रहता है, जो ब्लैक हेड्स होता है, उसको भी अच्छे से रिमूव कर देता है। फेस को क्लीन करने के बाद मेरा स्किन बहुत ज़्यादा सॉफ्ट लग रहा है और बहुत ज़्यादा फ्रेश भी लग रहा है और स्किन में एक हेल्दी ग्लो भी दिख रहा है। तो आप लोग भी ट्राई करना, ये फेस पैक बहुत ज़्यादा अच्छा है और इसका रिजल्ट भी बहुत ज़्यादा अच्छा है। सो ट्राई करके मुझे कमेंट में ज़रूर आप लोग बताना। कम ज़्यादा प्रोडक्ट हम सबके पास ही होते हैं, पर इसका मतलब ये नहीं कि पूरा दिन हम लोग skincare करें। अगर पूरा दिन skincare करेंगे तो और बाकी काम कब करेंगे? और skincare का मतलब ये नहीं होता है कि कुछ ना कुछ पूरा दिन लगाते रहो। अगर इतना ज़्यादा प्रोडक्ट यूज़ करोगे तो आपके स्किन को बहुत ज़्यादा डैमेज कर सकते हो और इतना डैमेज के बाद में रिपेयर भी ना हो सके, क्योंकि आजकल बहुत ज़्यादा मार्केट में एसिड सीरम के नाम पे बहुत सारा प्रोडक्ट है जो हमें जानकारी नहीं है। जो प्रोडक्ट अच्छा भी है, बुरा नहीं है, बट अगर प्रॉब्लम ना हो फिर भी हम लोग लगा रहे इस सोच के साथ कि स्किन को ग्लो करना है, तो फिर आपके स्किन का बैरियर इतना हद तक डैमेज होगा कि कभी रिपेयर भी ना हो सके। तो आपको पहले जानकारी लेना है, पहले नॉलेज होना चाहिए कि कौन सा सीरम लगाना है, कौन सा एसिड सीरम जाना चाहिए आपकी स्किन में, तब जाके अपने स्किन रूटीन को आप शुरू कर सकते हो। और हमेशा आप कोशिश करो जितना हो सके थोड़ा सा सिंपल रखो, जितना कम प्रोडक्ट यूज़ करोगे, सिंपल रखोगे, स्किन उतना ज़्यादा हेल्दी एंड ग्लोइंग दिखता है। ज़्यादा प्रोडक्ट लगाने से कुछ नहीं होता है, क्योंकि आपका स्किन का लेयर में 3 लेयर तक ही आपका स्किन में कोई भी प्रोडक्ट एब्जॉर्ब होता है, 7 लेयर तक नहीं होता है। या फिर आपका स्किन कोई खड्डा नहीं है कि कुछ ना कुछ आप डालते जा रहे हो और वो सोक करता रहे, ऐसा कुछ नहीं होता है। वेस्टेज मनी है, वेस्टेज टाइम है, अदरवाइज आप लोग बहुत समझदार हो, अपना बारे में सोच ही सकते हो। एंड मैं आज 3 फिंगर रूल सनस्क्रीन यूज़ नहीं कर रही हूँ क्योंकि बाहर का मौसम है बहुत ही अच्छा, बारिश हो रहा है और ज़्यादा धूप भी नहीं है, बट मैं विंडो के सामने हूँ, यूवी रेज तो आ ही रहा है, तो स्किन को डैमेज ना करे इसलिए मैंने थोड़ा सा सनस्क्रीन अप्लाई कर लिया ताकि मेरी स्किन को प्रोटेक्ट कर सके। और अभी जितना मैंने सीरम, टोनर, मॉइस्चराइजर लगाया, सनस्क्रीन लगाया, ये मेरा पूरा दिन का स्किन रूटीन है। मैं सुबह इतना कुछ फॉलो नहीं करती हूँ, सुबह सिर्फ मैं फेस वॉश और सनस्क्रीन लगाती हूँ एंड नाइट के टाइम पे मैं face wash, serum and moisturiser apply करती हूँ। बट यहाँ पे मैं क्या-क्या प्रोडक्ट यूज़ कर रही हूँ इसलिए मैंने आप लोगों को एक ही साथ सब कुछ दिखा दिया, क्योंकि मैं जितना कम प्रोडक्ट यूज़ करूँगी मेरे स्किन के लिए उतना ज़्यादा हेल्दी होता है। एंड मैं ऑर्डिनरी का पिंक सीरम यूज़ करती हूँ because I have sensitive skin, और ऑर्डिनरी का पिंक सीरम बहुत एक्सपेंसिव है बट बहुत ही अच्छा है बिकॉज स्किन का जो बैरियर है बहुत अच्छे से वो मेंटेन रखता है, स्किन को अच्छे से एक हेल्दी ग्लो भी देता है और मेरे स्किन में बहुत अच्छे से सूट भी करता है। मुझे जब जो प्रोडक्ट सूट करते हैं, मतलब मेरा स्किन के अकॉर्डिंग, प्रॉब्लम के अकॉर्डिंग मैं चेंज हमेशा करती रहती हूँ। नेक्स्ट है workout. विदाउट workout किए बिना selfcare एकदम अधूरा है मेरे लिए, बिकॉज workout करने से मेरा ओवरऑल हेल्थ बहुत ज़्यादा अच्छा रहता है, मेरा माइंड बहुत ज़्यादा फ्रेश रहता है। और सबसे अच्छी बात है workout करने से मेरा ओवरऑल बॉडी का जो वेट है वो मैनेज रहता है। मैं बहुत ज़्यादा लाइट फील करती हूँ, मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा और एनर्जेटिक भी फील होता है। इसलिए मैं कोशिश करती हूँ कि मैं सुबह कर लूँ, बिकॉज मेरा सुबह का टाइम बहुत ज़्यादा प्रोडक्टिव मुझे फील होता है एंड उस टाइम करने में मुझे बहुत ज़्यादा मज़ा भी आता है। सो workout मैं कभी मिस नहीं करती हूँ जानबूझ के, कभी-कभी काम की वजह से फिर कुछ और रीज़न की वजह से हो जाती है तो उस दिन मैं घर पे योगा कर लेती हूँ या फिर मेरा डॉग्स है उसको लेके थोड़ा बाहर निकलती हूँ रात में, तो आधा घंटा एक घंटा उसके साथ मैं वॉक कर लेती हूँ। पर कोशिश करती हूँ कि अपने बॉडी को थोड़ा सा मूव करें, क्योंकि हमारा बॉडी बना ही है मूव करने के लिए। workout करने से आपका फिजिकल एंड मेंटल हेल्थ दोनों बहुत ज़्यादा अच्छा हो जाता है। वो इम्प्रूवमेंट जो है ना आपको धीरे-धीरे दिखने मिलता है। और workout एक ऐसा चीज़ है कि आपको ज़्यादा लॉन्ग टाइम नहीं, आप पंद्रह दिन भी workout करोगे ना तो आप खुद फील करोगे आपका बॉडी इतना ज़्यादा लाइट फील होता है, आपको गैस नहीं होगा, आपको जो कॉन्स्टिपेशन का प्रॉब्लम रहता है वो भी आपका चला जाता है, आपको बहुत अच्छे डाइजेस्ट होता है, आपका माइंड बहुत फ्रेश रहता है, आप बहुत हैप्पी फील करते हो। बॉडी अगर लाइट फील करता है ना तो सबसे ज़्यादा अच्छा लगता है, आपको ब्लोटिंग नहीं होगा, भारी भारी नहीं लगेगा आपका बॉडी, ऐसा नहीं लगेगा कि आपके पेट में कुछ ना कुछ आपका भारी भारी फील हो रहा है जैसा होता है, तो वो सारी चीज़ भी नहीं होगा और ऊपर से आपका वेट भी मैनेज रहता है। सो workout आप अगर घर पे करोगे तो वो भी ठीक है, एक घंटे से डेढ़ घंटा कर लो, या फिर टाइम भी नहीं है आधा घंटा कर लो। सो डियर सिस्टर, जो लोग workout नहीं करते हो अपने रूटीन पे ऐड कर लो, उसके बाद जो रिजल्ट मिलेगा मुझे बोलने की ज़रूरत नहीं है, खुद आपको motivation मिलेगा workout करने के लिए, तो ज़रूर ऐड करना।
मेरा selfcare इनकम्प्लीट है जब तक मैं अपना बॉडी के लिए इंटरनली कुछ नहीं करती। अपने डाइट पे हमेशा ग्रीन वेजिटेबल में ऐड करती हूँ कोकोनट वाटर ताकि डिटॉक्स हो, बॉडी हाइड्रेट रहे। ग्रीन वेजेस के साथ में रेड जूस, जो भी सीजनेबल फ्रूट है उसको ऐड करती हूँ ताकि मैं जितना से जितना हो सके फाइबर ले सकूँ। अपने ग्रीन सैलेड को इंक्लूड करती हूँ, ग्रीन जूस को इंक्लूड करती हूँ, रेड जूस को इंक्लूड करती हूँ। और आज जो आप लोगों के साथ मैं smoothie SHARE करूँ इसका बेनिफिट बहुत ज़्यादा है। इसके लिए पपाया चाहिए, पपाया को थोड़ा सा छोटा छोटा कट कर लेना है। उसके बाद पाइनएप्पल को भी छोटा छोटा से कट कर लेना है। उसके बाद कड़ी पत्ता लेना है। ये तीनों इंग्रेडिएंट्स आपका हेयर फॉल, स्किन का ग्लो, आपका वेट मैनेजमेंट, आपका हर एक चीज़ में बहुत हेल्प करेगा। अच्छे से आधा गिलास पानी देना है, उसके बाद smoothie बना लेना है। ये smoothie आप सुबह-सुबह आफ्टर ब्रेकफास्ट ले सकते हो या फिर आफ्टर लंच भी इसको आप ले सकते हो। smoothie से आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलता है। आपका हाइपर पिगमेंटेशन है, स्किन में कोई ग्लो नहीं है आपको, तो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगा। बहुत ज़्यादा हाई प्रोटीन रिच है, फाइबर है और आपको कड़ी पत्ता से अगर आपका हेयर फॉल हो रहा है, हेयर का ग्रो नहीं हो रहा है तो आपको बहुत हेल्प करेगा। एंड पाइनएप्पल से आपका स्किन का कम्प्लेक्शन तो अच्छा होगा ही, साथ ही साथ आपका वेट लॉस में भी हेल्प करेगा। तो ये बहुत अच्छा ड्रिंक है, ट्राई ज़रूर करना। selfcare के मतलब बिल्कुल भी ये नहीं है कि किसी को देख के आप दो दिन करो उसके बाद तीन दिन के दिन भूल जाओ। selfcare आपको सालों तक करना पड़ता है, उसके बाद आपको रिजल्ट मिलता है, क्योंकि रातों रात कुछ भी चमत्कार नहीं होता है। कंसिस्टेंसी के साथ आपको हर एक चीज़ फॉलो करना होता है। मेरा स्किन पहले तो इतना बेटर कभी भी नहीं था, जितना ज़्यादा पिंपल्स था, खड्डा था, दाग था, पिगमेंटेशन था, बहुत सारे चीज़ें था, तो जो मुझे भी अच्छा नहीं लगता था। बट धीरे धीरे पेशेंटली मैंने हर एक चीज़ को किया है और इम्प्रूव भी हुआ है। तो आज मुझे अच्छा लगता है कि चलो विदाउट मेकअप कॉन्फिडेंटली घूम सकती हूँ। और आप लोगों के साथ एक चीज़ SHARE करती हूँ मेरा हेयर के लेके। क्लास एट से मुझे पीसीओडी था, मुझे पता ही नहीं था, मुझे क्या मेरा पूरा खानदान को नहीं पता है पीसीओडी होता क्या है। फिर जब मुझे पता चला तब मैं हॉस्टल से में थी और फर्स्ट ईयर में थी, तब तक मेरा हेयर बहुत ज़्यादा डैमेज हो चुका था क्योंकि हेयर था ही नहीं। और अभी जो मेरा हेयर देख रहे हो उसका ग्रोथ अब देखोगे कितना सा छोटू सा है, इसका कोई भी मतलब एक होता है ना थिक हेयर, मेरा वो है ही नहीं। बट मैं अपने ऊपर ना वो कॉन्फिडेंस को ना डाउन नहीं करती हूँ। मैं सोचती हूँ कि जो हो चुका है वो तो हो चुका है, पर जितना है इसको कैसे मैं टेक केयर करके अच्छा कर सकूँ, इसको कैसे मैं बेटर कर सकूँ, उसका मैं कोशिश करती हूँ। क्योंकि मेरा हेयर तो चला गया है, जब मैं छोटी बच्ची थी मुझे पता ही नहीं था कि क्या करना है नहीं करना है। मेरे पीसीओडी में मेरा पूरा हेयर चला गया है, मैं ऑलमोस्ट टकली हो चुकी थी। और अभी जितना हेयर देख रहे हो, मेरा हेल्दी लाइफस्टाइल, मेरा डाइट, मेरा workout, मेरा एक मेरे डिसिप्लिन के वजह से है। अदरवाइज़ कोई भी प्रोडक्ट ऐसा कुछ ट्रीटमेंट मैंने हेयर पे किया नहीं, क्योंकि उतना पैसा पहले था नहीं, जॉब नहीं करती थी जो मैं कुछ कर पाऊँ। और अभी जो है वो आप लोगों के सामने है because of my healthy lifestyle, that's it, और कुछ नहीं है। और अभी मेरा हेयर में उतना ज़्यादा बाउंस भी नहीं है। तो यहाँ पे मैंने सिंपल सिंपल चेंज किया अपने सेल्फ को और ज़्यादा इम्प्रूव करने के लिए, अपने बॉडी को और अपने हेयर को और अपनी स्किन को। तो यहाँ पे मैंने अपने हेयर के लिए एक कट किया ताकि मेरा हेयर को और अच्छे से एक लुक मिल सके। अपने स्किन टोन के हिसाब से मैंने कलर किया ताकि मेरे स्किन टोन को मैच करके अच्छा लग सके। और इस कटिंग से एंड ये जो कलर है इससे मेरा काफ़ी हद तक मेरा जो पूरा लुक है वो भी चेंज हुआ और अभी अच्छा भी लगता है। आप लोगों ने भी मुझे बोला है कि मुझे अच्छा लग रहा है ये हेयर कट। तो छोटा-छोटा चेंज करने से भी हम लोग अपने लुक को भी बहुत हद तक चेंज कर सकते हैं, पर हमें पता होना चाहिए कि हमको कौन सा स्टाइल, कौन सा चीज़ हमको हमारे पर्सनालिटी के हिसाब से सूट करेगा। तो ये सारे चीज़ करके मैंने अपने आप को बहुत ज़्यादा इम्प्रूव किया है ताकि मैं थोड़ी सी प्रेजेंटेबल लगूँ, अच्छी दिखूँ। और आप लोगों के साथ भी SHARE कर रही हूँ कि आप लोग भी चाहो तो आप लोग भी खुद के साथ एक्सपेरिमेंट करके खुद का लुक को और अच्छे से चेंज कर सकते हो और बेटर कर सकते हो। अच्छे से ड्रेसअप होके रहना भी मेरे लिए एक selfcare है, मुझे अच्छा लगता है। और कभी-कभी दिल नहीं करता है तो पूरा दिन मैं लूज टी शर्ट में भी रहती हूँ, वो डिपेंड करता है मेरा मूड के ऊपर। छोटी-छोटी चीज़ें करके अपने आप को ग्रूम रखती हूँ और अपना selfcare करती हूँ। सो आप लोगों को वीडियो कैसा लगा ज़रूर मुझे बताना। आई होप आप लोगों को भी आज का वीडियो देख के थोड़ा motivation मिला होगा और मुझे फीडबैक में ज़रूर SHARE करना ताकि मुझे भी पता चले आप लोगों को कैसा लग रहा है मेरा वीडियो। सो वीडियो अगर अच्छा लगा है तो आप लोगों को करना है SHARE करना है, LIKE करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, मुझे ढेर सारा प्यार देना है। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट vlog में। Bye, love you, take care.